आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Good morning students. तो आज का हमारा क्वेश्चन है concave lens and convex lens. हमें बताना है Concave lens और convex lens के बीच में क्या-क्या डिफरेंसेस हैं। बेसिकली डिस्टिंग्विश बिटवीन करना है। तो चलो हम करते हैं। एक साइड हम रख लेते हैं Concave lens को और एक तरफ हम रखेंगे convex lens को, ठीक है। और इनके बीच में एक डिवीजन कर लेते हैं। तो देखो Concave lens के बारे में बात करते हैं सबसे पहले। ये लेंस कैसी दिखती है? कुछ ऐसी दिखती है ये लेंस, राइट? और convex lens कुछ ऐसे दिखती है। तो अगर मैं सबसे पहले बेसिकली इनके स्ट्रक्चर से ही इनको स्टार्ट करूं तो ये जो लेंस है ये इन जनरल बाहर से थिक एट एजेस और थिन एट मिडल, राइट? तो concave lens it is thick at edges and thin at center, हम ये बात बोल सकते हैं, राइट? अब इसके बारे में देखो, ये एजेस से पतली है लेकिन बीच में मोटी हो गई। देखो यहाँ मोटी है, यहाँ पर सॉरी बीच में मोटी है और ऊपर मोटी नहीं है, पतली है, राइट? तो it is thin at edges and thick at centre, ठीक है, इतना क्लियर है। चलो अब और देखते हैं दूसरा। इन जनरल Concave lens को हम लोग डाइवर्जिंग लेंस भी बोलते हैं क्योंकि इसमें हमेशा रेज डाइवर्ज करती हैं। जो रेज आ रही होंगी वो अवे मूव कर जाएँगी, ठीक है, मतलब अपने पाथ से अवे अवे डाइवर्ज करेंगी, एक दूसरे से दूर होने लगेंगी। तो इसीलिए हम इसको बोलते हैं also known as diverging lens. और इसके कॉन्ट्रारी इसमें जब भी रेज आती है ना वो एक दूसरे के क्लोज होने की कोशिश करती हैं, ठीक है। तो इसमें हम बोल सकते हैं also known as converging lens, ठीक है। हालाँकि ये जो बात मैंने बोली है ये जनरल केस के लिए बोली है, मतलब ये जो है कांच का बना होना चाहिए, ग्लास का, और बाहर एयर होनी चाहिए, ठीक है। ये जनरल केस मैंने लिया हुआ है इस लाइन को बोलते टाइम। चलो और देखते हैं इसके अलावा हम और क्या चीज़ लिख सकते हैं। हम्म, थर्ड पॉइंट, इसमें हमें सिर्फ इमेजेस डिमिनिश्ड देखने को मिलती हैं और वर्चुअल, इसमें कभी भी हमें रियल इमेज देखने को नहीं मिलती। तो ऑलवे, ऑलवेज forms virtual and erect images. हमेशा वर्चुअल इमेजेस ही बनाएगा, कभी भी रियल इमेज नहीं बनाएगा। लेकिन हमें पता है कि ये एक स्पेसिफिक केस में वर्चुअल बनाता है, बाकी सारे केसेस में रियल इमेज बनाता है। तो can form both virtual plus erect and real plus inverted images. ठीक है, इसमें रियल इमेज भी बनती है, अगर रियल बनेगी तो इन्वर्टेड भी बनेगी, इसीलिए मैंने रियल प्लस इन्वर्टेड बोल दिया। और वर्चुअल भी बनाता है, और वर्चुअल बनता है तो इरेक्ट बनता है। और अब इसकी बात लास्ट आ जाती है, इसमें जो इसकी लास्ट पॉइंट बचती है, तो फोर्थ पॉइंट अगर मुझसे पूछा जाए तो ये कि image is always diminished. Image हमेशा छोटी बनती है साइज में ऑब्जेक्ट के कंपैरिजन में, लेकिन हमें पता है ये हर तरह का मैग्निफिकेशन प्रोवाइड कर सकता है, मतलब छोटी भी बन सकती है, बड़ी भी बन सकती है, इक्वल साइज की भी बन सकती है, डिपेंडिंग कि हमने ऑब्जेक्ट को कहाँ रखा है। तो can form magnified, diminished और same sized image as the object. तो ये सारे के सारी टाइप की इमेजेस ये बना सकता है। तो हमने इसके इन दोनों के बीच में चार मेजर पॉइंट्स देख लिए हैं। आई होप ये डिफरेंस सबको क्लियर भी हो गया होगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।